Hello crypto community, welcome back cryptocurrency के एक नए वीडियो में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज के वीडियो में हम लोग दो मेन मुद्दे पर डिस्कस करने वाले हैं जो कि Crypto कम्युनिटी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मुद्दे की बात करें तो जैसा कि आपको पता होगा कि स्प्रिंग मीटिंग वाशिंगटन डीसी में इस बार होने वाली थी, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और उसमें जो है आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक तो ऑलरेडी थी और उसको अपनी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी भी ज्वाइन कर चुकी है। और वहां पर बहुत सारे ऐसा एजेंडा है जिस पे डिस्कशन होने वाली है, लेकिन उसमें से जो है एक मेन एजेंडा यहाँ पे Cryptocurrency है। तो उससे काफ़ी सारे डिस्कशन हुए, जिसमें कि एक चीज़ तो अब यहाँ पर Cryptocurrency का फॉर्म जो है निर्मला सीतारमन जी यहाँ पे क्लियर कर दी हैं कि क्या है। और भी बहुत सारे डिस्कशन हुए हैं क्रिप्टो रेगुलेशन को लेकर, वो सारी चीज़ हम लोग इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ के साथ जो दूसरा मुद्दा यहाँ पर है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा डरावना भयावह ही कह सकते हैं, लेकिन चीज़ें जानने से पहले आपको घबराना नहीं है। एक्चुअली में यहाँ पर जो है आपको पता होगा कि हम लोग किसी भी कंट्री से बिलोंग करें, अगर हम लोग को Cryptocurrency बाय करना होता है तो सबसे पहले हम अपना फिएट को, मीन्स कि जो भी कंट्री का जो करेंसी है उसको हम लोग स्टेबल कॉइन में चेंज करते हैं, देन उस स्टेबल कॉइन से हम लोग जाके Cryptocurrency बाय करते हैं। लेकिन जब बोला जाए कि ये जो स्टेबल कॉइन है वो किसी कंट्री के द्वारा कंट्रोल किया जाएगा, जिस तरीके से हम लोग जानते हैं कि ब्लॉकचेन का दुनिया ऐसा है कि किसी के कंट्रोल में ये नहीं है, ये डिसेंट्रलाइज है। तो अगर आपको पता चले कि नहीं कोई कंट्री इसको कंट्रोल करेगी तो आपको कैसा लगेगा यहाँ पे। लेकिन ये चीज़ें, ये मैटर क्या है, अगर ये चीज़ें होती है कि स्टेबल कॉइन कोई कंट्री के अंदर चली जाती है, किसी कंट्री के रेगुलेशन के अंदर जाती है, तो किस तरीके से Crypto में ये मोड़ ला सकती है, क्या Crypto बुलिश होगी या क्या कुछ इसका साइड इफेक्ट होगा, हर एक चीज़ आपको पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं रीजन के साथ। वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज बता देना चाहेंगे कि इस चैनल पे हर एक दिन मीन्स कि हर एक वीडियो में आप लोगों के लिए free and unlimited baby doge earn करने का मौका रहता है। करना कुछ भी नहीं होता, सिंपली आप वीडियो पे कमेंट करेंगे, अगर वीडियो में सबसे पहला कमेंट आपका हो जाएगा तो आप बन जाओगे विनर। देन आपके कमेंट में हम कॉन्ग्रेचुलेशन लिख देंगे। देन आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिएगा, सारे स्क्रीनशॉट शेयर करना है, क्या क्या करना है वो हम आपको बता देंगे, वहीं पर कर दीजिएगा। देन आपको टोटल 10 करोड़ बेबी डॉज मिल जाएंगे। ये तो एक बार आप विनर बनते हैं तो यहाँ पर डेली बेसिस पे हर एक वीडियो में होता है, तो जितना एक्टिव रहेंगे, जितने बार आप विनर बनेंगे उतने बार 10 करोड़ 10 करोड़ बेबी डॉज आपको मिलेंगे। इस तरीके से काफी अच्छा अमाउंट में फ्री और अनलिमिटेड आप अपने वॉलेट में एक्यूमुलेट कर सकते हैं बेबी डॉज को। और बेबी डॉज का जिस तरीके से भी हाइप क्रिएट है मार्केट में, नो डाउट आने वाले दिनों में आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देगा। सबसे पहले हम लोग मुद्दे की बात करें यहाँ पर तो यूएस हाउस में जो है एक प्रपोजल आया है न्यू बिल कि स्टेबल कॉइन को हम लोग रेगुलेट करेंगे। एक्चुअली में ये मुद्दा जो है काफी ज्यादा गंभीर है, क्या है, आइए डिस्कस करते हैं कि क्या ये चीजें लागू हो गई है, होनी है, क्या है। तो जैसे कि अपना इंडिया में कोई भी बिल बनने से पहले एक ड्राफ्ट रेडी होता है, ढांचा जिसको हम लोग बोलते हैं, then उस पर लोकसभा राज्यसभा में डिस्कशन होती है, फिर वहाँ पे वोटिंग होती है, फिर वो बिल जब दोनों हाउस से पास हो जाती है तो वहाँ पे राष्ट्रपति का साइन लगता है, काफ़ी सारे प्रोसेस होते हैं, तब वो ड्राफ्ट जो है एक प्रपोजल एक बिल निकल के आती है और उस बिल को फिर लोग यहाँ पर जो भी जिसके लिए भी वो रूल आता है वो उसको फॉलो करते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर यूएस हाउस में जो है प्रपोजल आ चुका है कि स्टेबल कॉइन को जो है रेगुलेट करना चाहिए। तो जैसे अपना लोकसभा राज्यसभा है, उसी तरीके से यूएस हाउस में जो है कांग्रेस कह के है वो रहती है। तो उसके सामने ये जो ड्राफ्ट बिल आई है स्टेबल कॉइन को रेगुलेट करने के लिए, उस पर अभी डिबेट चलेगी, डिस्कशन चलेगी, then voting वगैरह होगी, उसके बाद जो है यहाँ पर ये बिल बन पाएगा। तो अभी बिल बनी नहीं है, लेकिन यहाँ पर ज्यादातर जो चांस है वो बिल बन ही जाएगी, ये रिजेक्ट नहीं होने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर स्टेबल कॉइन को ये लोग रेगुलेट करते हैं तो यूएस को काफी ज्यादा यहाँ से बेनिफिट मिलने वाली है। एक्चुअली में होता क्या है, थोड़ा सा और बेसिक लेवल से हम लोग बात करें कि कोई भी कंट्री में अगर महंगाई बढ़ती है, इन्फ्लेशन आता है, हाइपर इन्फ्लेशन आता है, तो वहाँ पर एक मैटर जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो जो नोट होता है, जैसे अपना इंडिया में इंडियन रुपीज हुआ, यूएस में डॉलर हुआ, तो जो प्रिंटिंग करने का कैपेसिटी होता है वो फिक्स रहता है, इसमें आईएमएफ वगैरह भी इन्वॉल्वमेंट रहती है। तो जिस तरीके से इंडिया में अगर यहाँ पे नोट को प्रिंट करना है तो आरबीआई करती है, सेंट्रल बैंक, उसी तरीके से यूएस में अगर डॉलर को प्रिंट करना है तो वो फेड करती है, फेडरल रिजर्व बैंक। तो अब क्या हो रहा है कि अभी जो हम लोग Cryptocurrency में कर रहे हैं उसमें बहुत सारे ऐसे स्टेबल कॉइन है, लेकिन दो यहाँ पर मेन है, एक यूएसडीटी और एक यूएसडीसी, जो कि सर्कल और थेटर यहाँ पे रिलीज करती है, मीन्स कि इशू करती है। तो यहाँ पर इनको क्या प्रॉब्लम आ रही है कि पहले जैसे कि सिर्फ यूएस फेडरल रिजर्व बैंक करती थी ये प्रिंट, तो वहां पर एक लिमिटेड क्वांटिटी थी, जिसके कारण से बहुत ज्यादा मार्केट में पैसा नहीं आ पाता है और इसका जो है सारा चीज मेंटेन रहता है। लेकिन ब्लॉकचेन के माध्यम से क्या हुआ कि यूएसडीटी और यूएसडीसी जैसा है स्टेबल कॉइन काफी ज्यादा मार्केट में ये आने लगी। हालांकि यूएसडीटी और यूएस का जो डॉलर है वो अलग है, लेकिन चीजें क्या हुआ कि उससे जो है इंटरचेंजेबल होने लगा है यूएसडी और यूएसडीटी। तो यहाँ पर इनको ये चीजें प्रॉब्लम होने लगी कि मेरा जो वर्चस्व यहाँ पे खत्म हो रहा है। जबकि और भी अगर बात करें दूसरे कंट्री दूसरे जब ट्रेड करते हैं तो वहां पर भी जो है मोस्ट ऑफ द कंट्री यहाँ पे यूएसडी को ही अपने फॉरेक्स रिजर्व में रखते हैं। इनको कहीं ना कहीं से एक जो है ना अनसर्टेनिटी दिखने लगा अपने फाइनेंस के लिए। इसलिए ये अब क्या सोच रहे हैं कि जिस तरीके से यूएस में डॉलर है उसी तरीके से जो ब्लॉकचेन का हम लोग का स्टेबल कॉइन है उसको यहाँ पे मर्जअप किया जाए। मर्जअप किस तरीके से किया जाए ये आप समझ लीजिए, आपको पूरा इनका गुंडागर्दी पता चल जाएगा। इनका कहना है कि जो भी इशूअर है स्टेबल कॉइन का उसको जो है फेडरल रिजर्व बैंक में रजिस्टर होना पड़ेगा।
इसके बाद क्या होगा कि उसको सारा ब्यौरा देना पड़ेगा कि कितना हम यूएस डॉलर प्रिंट किए हैं स्टेबल कॉइन वाले को। तो यहाँ पर डिमांड उतनी ज़्यादा नहीं रह जाएगी। तो अभी के डेट में क्या होता है कि जिस तरीके से हम लोग नॉर्मल लाइफ में पैसे और गोल्ड वगैरह को रखते हैं एसेट के रूप में, तो क्रिप्टो मार्केट में क्या होता है कि जैसे रुपया है तो वहां पर हम लोग यूएस डॉलर को रखते हैं, और जैसे गोल्ड वगैरह रियल लाइफ में रखते हैं तो यहाँ पर हम लोग बिटकॉइन इथेरियम रखते हैं। तो अब क्या होगा कि सारा ब्यौरा उनके पास आएगा, क्योंकि जो भी स्टेबल कॉइन के इशूअर है वो उनके पास रजिस्टर रहेंगे। और कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन होगा कि नहीं रजिस्टर करेंगे तो क्या होगा, तो उस पर भी जो है काफी ज्यादा हार्ड रूल ये लगा दिए कि अगर जो स्टेबल कॉइन इशूअर है वो फेडरल रिजर्व बैंक में रजिस्टर नहीं करेंगे अपने आप को तो one million US dollar fine होगा, प्लस पांच साल का उनको जेल होगा। तो कुल मिला के यहाँ पर हम लोग बात करें तो एक तरह से ये हुआ कि स्टेबल कॉइन को भी जो है यूएस अपने सिकंजे में लेना चाह रहा है। उसके बाद से कहीं से भी ऐसा नहीं रह जाएगा कि आप इजीली जो है कहीं से भी स्टेबल कॉइन को होल्ड कर सकते हैं, वो सारे का ब्यौरा आप जो है इस तरीके से यूएस के पास रहेगी। मीन्स कि सारे तरीके से यहाँ पर बांधने का कोशिश किया जा रहा है Cryptocurrency में। लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि ये चीजें जो है दूसरा रूप भी यहाँ पे क्रिप्टो मार्केट में ले सकती है। निगेटिव कहीं पे है तो कहीं पर पॉजिटिव भी हो सकती है। सपोज करिए कि जिसके पास यूएस डॉलर होगा तो वो तो अभी तक अपने पास सिक्योर रखे होंगे कि किसी को पता नहीं है कि मेरे पास कितना सारा पैसा है, लेकिन यही चीजें जब रजिस्टर होंगी तो सारा ब्यौरा देना पड़ेगा। तो वो अब क्या करेंगे, जिनके पास की बड़े अमाउंट में स्टेबल कॉइन है वो अपने स्टेबल कॉइन से यहाँ पर बिटकॉइन हुआ, इथेरियम हुआ, बाय कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि क्रिप्टो मार्केट में पंप आएगा। यहाँ पर एक पॉजिटिव साइन भी है, लेकिन उससे ज्यादा यहाँ पर दूसरा साइड जो है वो यहाँ पर यूएस जब अपने कंट्रोल में स्टेबल कॉइन को लेगा तो काफी ज्यादा फ्रीली नहीं रह जाएगा Cryptocurrency जिस तरीके से अभी हम लोग ट्रेड कर रहे हैं। अभी तक का तो मैटर ये है। अब आगे देखते हैं कि किस तरीके से ये बिल पास होती है, किस तरीके से ये फोल्ड आउट होती है मैटर, वो भी डिस्कस करेंगे हम लोग इसी चैनल पर। तो मेक श्योर करिएगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं हम लोग यहाँ पर जो अपनी फाइनेंस मिनिस्टर अभी वाशिंगटन डीसी में जो स्प्रिंग मीटिंग कंडक्ट किया जा रहा है उसमें क्या Cryptocurrency को लेके बातें चल रही है। तो सबसे पहला यहाँ पर मेन पॉइंट जो है वो ये क्लियर कर दिया है कि हमें बहुत खुशी हो रही है ये कहते हुए कि Cryptocurrency जो है उसका फॉर्म क्या रहने वाला है outside from the central bank, मतलब सेंट्रल बैंक से आउटसाइड जितने भी कुछ भी है जिसको हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, उसको हम लोग करेंसी नहीं बोल सकते हैं। तो पहले तो हम लोग जानते ही थे कि ये करेंसी का दर्जा देने वाली है नहीं, और ऐसे भी हमेशा एसेट वर्ड का ही Cryptocurrency में यूज हुआ है, लेकिन अब ये चीजें को क्लियर कर दिए कि हाँ क्रिप्टो एसेट है। वहीं पर नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं हम लोग यहाँ पर कि रेगुलेशन को लेकर क्या बातें चल रही है, क्योंकि स्प्रिंग मीटिंग में जो है काफी ज्यादा मेन इंपॉर्टेंट एजेंडा जो है यहाँ पर Cryptocurrency भी है। तो उसमें इन्होंने बोली है कि माइक्रो इकोनॉमी और रेगुलेटरी प्रोस्पेक्टिव से अगर हम लोग बात करें तो Crypto एसेट पे जो है इमीडिएट हम लोग को अटेंशन लेना पड़ेगा। अगर हम लोग घुमा फिरा के फिर से वहीं पहुंचे तो वही मैटर है कि सारे लोग जो है यहाँ पर जी ट्वेंटी कंट्री भी रेडी है और वो एक्नॉलेज कर चुके हैं, मीन्स कि बता दिए हैं, कंफर्म कर दिए हैं कि जी ट्वेंटी पूरा कंट्री रेडी है। अब जो है आईएमएफ और एफएसबी अपना आगे का प्रोसेस यहाँ पे करे और आईएमएफ और एफएसबी जो है कुछ एक मेन पॉलिसी और रेगुलेशन फ्रेमवर्क लाए जिससे हम लोग कुछ कर सकें Crypto पे कंट्रोल। अभी जो ये वाशिंगटन डीसी में स्प्रिंग मीटिंग हो रही है ये अभी कंप्लीट नहीं हुई, कंटिन्यू है। देखते हैं कि आगे और भी क्या अपडेट आती है तो वो भी आपको यहाँ पर देने का कोशिश करेंगे। I hope कि हर एक मैटर को आपको इस तरीके से हम समझाने का कोशिश किए कि हर एक लोग इस वीडियो को समझ पाए होंगे। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और इसी तरह का इंफॉर्मेटिव कंटेंट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बजा दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.